हेलो गाइज वेल्कम बैक टू माइ अनाइदर वीटूब वीडियो आज मैं आपको साथ में शेयर करने वाली हूं कि जो स्कूल गोइंग गर्ल और पॉलिश गोइंग गर्ल्स दो होती हैं उन लोगों को अपने बैग में नोट बुक के अलावा और क्या क्या चीज़े जो ब स्कूल जाती है उन लोगों का एज गुरूप जो है वह थार्टीन से अबब है 13 तो 18 तक है और कॉलिज में तो एज का कोई लिमिट नहीं है तो स्टार्ट करते हैं यह वीडियो सबसे पहला जो है इस पूल गर्ल जो होती है शुल जाने वाली जो थार्टीन एज हो जाती ह 12 के बाद तो सबसे जरूरी कि उनको अपने बैग में साथ में रखे उसके साथ ही इसके साथ ही नूज पेपर औरboys बैग जो डिस्पोजल होता है वो साथ में रखे, वो उनके लिए काफी हल्प रहती है उसके बाद जो है कि आप अपने बैग में नाइफ या फिर सीजर रख सकते हैं चाकू या फिर आप कैन्छी रख सकते हैं अपने साथ में वहlais लिए क्योंकि आपके पार्सनल सेक्यूर्टी की में भी काम आएगा और मार्केट में आपको पुछ भी फूर्ट वगरा लेते लेटे तो जैसे आपकोना सब्सक्राइब और के लिए भी आप रख सकते हैं और वैसे तो मेरा यह आप को बताना है कि यह आपके security के रूप में भी एक कामा सकता है देन फ्रेंड्स आप लोगों को रखना ची अपने साथ में चोटा चोटा सा body lotion, moisturizer और एक चोटा सा lip balm वो इसले क्योंकि अक्सर क्या होता है कि लड़कियां सुबह के school होता है उनले पस इतना time नहीं होता वो जल्दी जल्दी में अक्सर होता है कि वो ऐसे ही निकल जाते हैं तो आपका जो डेली जब आधा से ज़्यादा time आपका स्कूल में भीतने वाला रहता है और आपका जो स्किन है वो ड्राई होने लगता है और कभी ज़्यादा धूप हो जाता है तो आपको क्या करना है कि आप उसको छोटा छोटा दस रुपए के डिबबी बिल जाती है चुटी-चुटी आपको वो सारी चीज़े रखनी है अपने साथ ताकि आप उसको अपने साथ लंच बॉक्स रखे आजकल के टाइम में जल्दी-जल्दी बच्चे निकल जाते घर से बाहर और लंच बॉक्स लेना भूल जाता है या लेकी नहीं जाते हैं कुछ लोग कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कुछ गर्स ऐसी होते हैं कि वो लंच बॉक्स का उन्हें आदत ह ले जा सकते हैं ये सारी चेज़ेँ कि आप स्कूल में जाते हैं, स्कूल के पहुत होती हैं, दिमाट का महनत है आपा शरीर का महनत है, उसके बाद आपका energy बहुत सरा loss होता है इसके लिए आपको लंच बॉक्स के साथ फुरुट derive भी रखना चाहिए, साथ में आप सो जूप होती है बहुत सारी लड़किया वाँ चकर खाखा कर गिर जाती थी तो इस वज़ा से मैंने इस लिस्ट में इसको एड किया है ताकि आप भी ले जा सके अगर आपके स्कूल में शेड नहीं है टीन शेड या कुछ भी शेड नहीं जहां पर प्रेयर होता है जहां पर प अपने भाँ गुष्छ को भी असनितनी अपन प्रेयर हो बाह टीन हो है तो इन सब फेड़क में इस आपको अपने बैग में और जाहिए। और किसी का हल्प भी हो सकता है अगर कोई आपकी फ्रेंड ऐसी चीज में उसको प्रॉब्लम है या फिर मनी उसको चाहिए तो आप उस चीज में भी काम कासते तरहें मनी भी आपको रखना ही रखना है और हम अगर आप लन्ज बोक्स लेकर नहीं जाते कोई फूर्ट सब लेक से क्या होगा कि आपका जो है अच्छा हेल्दी लंच भी हो जाएगा और आपका दिन भी अच्छा गुजरेगा क्योंकि गर्मी के टाइम में अगर आप ज्यादा ओईली चीजे खाएंगे तो बहुत दो नुकसान भी हो सकता है या पिया कोल्ड रिंग अगरा से हटकर अगर यह सारे चीजे हो सकती है आप फ्रूट जूस भी पी सकते हैं अदर्वाइस चॉइस यॉर्स आपका चॉइस आपको जो अच्छा लगया वो खाये बस आप स्कूल या कॉलिज के टाइम में बीमार ना पड़े बस इसलिए मैं आपको यह लिस्ट में डाली हो कि आपको यह चुटा सा फोन नोट बुक जो होते उसको आप रख सकते जिसमें बहुत ही जरूरी जरूरी नंबर होना चाहिए एक एम्बिलेंस का होना चाहिए आपकी घर के मेंबर्स का फोन नंबर होना चाहिए उसके बाद आपको पुलिस का नंबर होना चाहिए और बहुत सारी जो जरूरी चीजे हैं महिला हेल्प लाइन बहुत सार है उस अब नंबर आपके पास होना चाहिए जिससे कि अगर आपके पास मुबाइल नहीं है तो आप अगर बाहर कहीं ट्रेवल कर रहे हैं अगर घर जा रहे हैं घर जाते टाइम में आपको कोई प्रॉब्लम हो गया तो अगर आप स्कूल जाने वाली लड़किया है तो आप लोग प्लीज यह सारी चीजे रखा करिये फोन अपने बैग में इसके बाद आपको रखना चाहिए ट्रांसपेरेंट पाउच जो की जिप वाली होती है उसमें आप अपने मोबाइल फोन चार्जर अगर आप कॉलेज स्कूल जाते हैं तो आप अपने डॉकिमन वगरा nephew सकते हैं क्यम कि रेनी सीजन होता है तो क्या होता है कि रेनी सीजन अचानक से कभी बारिश स्राइब और बारिज के खराब हो जाता है तो इसलिए आपको यह भी रखना जरूरी है इसमें आप अपनी सारे इंपोर्टिन चीज़े रख सकते हैं जिसे कि आपका रेनी सीजन में यह बिल्कुल भी खराब नहों डैमिश नहों और सबसे लास्ट एंड लीस्ट सबसे जरूरी चीज़े क्या है कि आपको अपने बैग में मेडिस यहाइसे सारी चीज़े मैंने बताई हैं और छोटे-छोटे पाउसस में करके बैग में रख सकते हो तो यह आपको काफी help करेंगे सो गाइज मेरा जीडियो ette मेरा फुटा होता है यह सारे चीजे बहुत लोगों को पता होती बहुत लोगं नहीं पता होती जिन लोगों को नहीं से स्रपैस्शान boyました और यह बहुत ज़रूरी था क्योंकि girls है girls का life थोड़ा change होता है और boys का थोड़ा सा change होता है तो boys के लिए उतना matter नहीं करता है मगर girls के लिए यह बहुत ज़रूरी है यह सारी चीज़े carry करना bag में और यह आपका life changing भी है और आपको पूरी life में अगर college में पढ़ रहे हो अगर आप college से निकल गयो फिर भी आप कोई सारी चीज़े काम आने वाले इसलिए आप हमेशा carry करने की आदर डाल ले तो यह जादा अच्छा रहेगा so I hope आपको मेरा यह वीडियो छोटा सा अच्छा लगा होगा informative वीडियो मैंने आज बनाया है आप लोगों के लिए तो प्लीज अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक कर दिजेगा चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe जरूर कर दिजेगा ताकि मेरे सारी इसे information वीडियो के साथ informative वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई